मैं आप सभी से यह कहना चाहिए कि नौबी बार वो जीत रहे रिधायक और मंत्री ने इस बार मुख्य मंत्री बन रहे तो क्यों ना हम भी अपना एक वोट देकर उसमें अपना योगदान दें तो आपने सुना यह ब्यान जहां बाशन में एक महिला नेता ने कहा कि मुख्य मंत्री इस नेता को बनना चाहिए जो नौबी बात चुनाओ रड़कत जीत रहे हैं और मुख्य मंत्री बनने जा रहे हैं तो हम आपको बताय देते हैं वाइरल वीडियो मद्दपदेश के सागर जिले की रहली विधान सभाका है और यह मैला नेता कोई और नहीं बल्कि कोई बोर देते हैं और मैं सरिफ इसलिए नहीं किर रही हूँ कि वो मेरे ससुर जी हैं तो मैं बहुत बढ़ाई करें हूँ मैं इसलिए कह रही हूँ कि मैं इस परिवार की सदक से हूं, जैसे आप रोड़ी हूं, अगर मेरे शादी उधर नई भी खुई होती, और मेरा इस छेटर से कोई ना कोई अगर रिश्टा होता, मैं सब के सामने कहती, इस सक्ति के साथ हूं हमेशा खड़ी हूं और खड़ी र रहे हैं यह ब्यान सोचल मीडिया में जमकर वाइरल हो रहा है जब से सिवराज सिंग चोहान को मोदी और शायनिक किनाला करके केंद्री मंत्रियों को चुनावी वेरान मो उताला है तब से कई अंचलों में मुख्य मंत्री के दाविदार अपना दावा ठोकने लगे हैं मतवरेश विधान सवा के सबसे सीनियर विधायक मंत्री गुपाल भार्व toward सीनियर्टी के आधार पर मुख्य मंत्री बन्ने की दौर में हो सकते हैं मैं आप सभी से यह कहना चाहिए कि नौबी बार वो जीत रहे विधायक और मंत्री इस बार मुख्य मंत्री बने बने तो क्यों ना हम भी अपना एक वोट देकर उसमें अपना योगदान दें क्यों ना ये जो इतिहास रचा जा रहा है आज रही विधान सबागा कि तबसे ब एक वोट भी जाया क्यों करें उस इंसान के लिए जो कि आने वाला ही नहीं है रही विधान सबागे गुपाल भार्गों नौमी बार चुनावी मैदान में उनके खिलाब इस दफा यवा नेत्री कॉंग्रेज से जोती पटेल है अब देखना है कि गुपाल भार्गों को ज सागर एक्सप्रेज नूज रही शन दू हजार दो से आपकी सेबा में स्री हनुमंत छाय जूइलर्स कुसल कारीगरी एबम सुद्दता की गारंटी के साथ पतायाद रखें मेडिकल कॉलिज के आगे तिली रोड सागर मधिप्रदेश